भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के बीच हुई द्विपक्षीय वार्ता की। दोनों नेता रूस में चल रहे ब्रिक्स सम्मेलन के इतर मिले। मोदी और जिनपिंग के बीच पांच साल बाद मुलाकात हुई। इस दौरान चीन के राष्ट्रपति ने कहा कि हमारी बैठक पर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का ध्यान है। उन्होंने कहा कि ये दोनों देशों और लोगों के हितों में है कि हम अपने द्विपक्षीय रिश्तों को गहरा करें और आपस में संचार और सहयोग बढ़ाएं, विवादों और असहमतियों को सुलझाएं। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आपसी विश्वास और सम्मान बढ़ाने की जरूरत बताते हुए चार सालों से चले आ रहे सीमा विवाद पर बनी सहमति का भी जिक्र किया।
सीमा पर शांति और स्थिरता बनाए रखना हमारी प्राथमिकता रहनी चाहिए। म्यूचुअल ट्रस्ट, म्यूचुअल रिस्पेक्ट और म्यूचुअल सेंसिटिविटी हमारे संबंधों का आधार बने रहना चाहिए।
साल 2020 में गलवान घाटी में भारत चीन के सैनिकों के बीच झड़प और सीमा पर तनाव बढ़ गया था। इस तनाव के साथ दोनों देशों के बीच व्यापार भी खूब बढ़ा और 2024 तक ये इतना बढ़ गया कि चीन ने भारत से व्यापार के मामले में अमेरिका को भी पीछे छोड़ दिया। अब नरेंद्र मोदी और शी जिनपिंग के बीच हुई मुलाकात का दोनों देशों के रिश्तों और ब्रिक्स पर क्या असर पड़ेगा, ये जानने के लिए हमने बात की सोमैया विद्या विहार यूनिवर्सिटी मुंबई के डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज में असिस्टेंट प्रोफेसर सहेली चट्टाराज से।
कुछ महीने पहले हम लोगों ने देखा था कि भारत के जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर थे अनंत नागेश्वरन जी, उन्होंने भी बताया था कि भारत को चीन के साथ अपने इकोनॉमिक रिलेशंस को बढ़ाना चाहिए ताकि हम और एफडीआई ला सके, जो कि भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पहली फर्स्ट पॉइंट इज दिस. दूसरा बात यह है कि इस दौरान हम देखते हैं कि यूक्रेन रशिया की वॉर, जो युद्ध चल रहा है यूक्रेन रशिया के बीच में, उस भी उस दौरान चीन रशिया से भी काफी पास आ चुके हैं और रशिया हमारे बहुत ट्रस्टेड डिफेंस पार्टनर रह चुके हैं। तो ये कहीं ना कहीं जो भारत और चीन के बीच में जो टेंशन चल रहा है, और इस दौरान चीन चीन भी ये समझते हैं कि इस इस दौरान भारत भी यूएस से बहुत पास आ चुके हैं। तो इस चीज को मुद्दे नजर रखते हुए चीन अपना रिलेशंस रशिया के साथ और मजबूत बनाने में जोर दे रहे हैं, और ये कहीं ना कहीं भारत और रूस के बीच के संपर्क में भी एक इम्पैक्ट रखते हैं। खास करके अगर हम अभी ब्रिक्स पे बात करें तो ब्रिक्स जो ये संगठन बनी थी, ये बेसिकली बना था डेवलपिंग कंट्रीज के लिए। इसमें भारत और चीन के भूमिका जो है बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। अब जब ये परिस्थिति है कि भारत और चीन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है कुछ सालों से, तो इस वक्त बाकी देशों को भी ये उम्मीद रहता है कि अगर ये दोनों देश आपस की आपस की जो कॉन्फ्लिक्ट है इसको अगर इसका अगर समाधान लाते हैं तो ये मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन की तरफ और पूरा रीजन के तरफ ज्यादा ज्यादा कंट्रीब्यूशन कर पाएँगे। अभी दोनों देशों की जो लीडरशिप है वो बहुत ही स्ट्रांग लीडरशिप माना जाता है। तो स्ट्रांग लीडर्स के रहते हुए ये एक्सपेक्टेशन रहते हैं कि ये कॉन्फ्लिक्ट को दूर करे।
उत्पन्न हुए मुद्दों पर बनी सहमति का स्वागत करते हैं।
तो अभी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी ये चीन के लिए भी जरूरी है।
सीमा पर।
तो अभी अगर हमारे रिलेशनशिप ये इस इस दौर को अगर हम पार कर लेते हैं तो हम ये बोल सकते हैं कि हमारे रिश्ते अभी के लिए आगे की तरफ बढ़ेंगे।